हेलो स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग मैं हूं नैन्सी मैम हिंदी क्लास के साथ। तो बच्चों, सबसे पहले जल्दी जल्दी बताइए कि आप लोग कैसे हैं और स्माइल करते हुए बताइए कि आप लोग बहुत अच्छे हैं, क्योंकि आपकी नैन्सी मैम बहुत अच्छी हैं, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हैं बच्चों। ठीक है? तो बच्चों, आज हम लोग बिल्कुल भी लेट नहीं करेंगे, जल्दी से जाइए और अपने बैग से भाषा माधुरी की बुक निकाल लीजिए, ठीक है? आपके चैप्टर्स ओवर हो चुके हैं, यानी कि ए की मात्रा से आपने वाक्य ज्ञान पढ़ लिया है। और वाक्य ज्ञान के साथ आपकी जो छोटी सी एक्टिविटी है, जो टेस्ट के रूप में है, आपने ये भी कर लिया है। कर लिया है ना बच्चों? तो इसके बाद आपका क्या होता है लास्ट में, सबसे लास्ट में, यानी कि बुक एक्सरसाइज होते हैं। तो आप ऑलरेडी मात्रा से जोड़कर कैसे लिखा जाता है, कैसे शब्द बनते हैं, कैसे वाक्य बनते हैं, आपने सब पढ़ लिया और एक छोटी सी टेस्ट भी आपने दे दी। दे दिया ना बच्चों? तो I hope कि आपको ये बुक एक्सरसाइज करना बहुत ही इजी है। तो जल्दी से जाइए बच्चों अपने बैग से पेंसिल, इरेजर और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग आपके ये बुक भाषा माधुरी और सहज हिंदी रचना प्रवेश की बुक आप निकाल के मेरे सामने बैठ जाइए बच्चों। ठीक है, तो हम लोग इसको ओपन करते हैं बच्चों। ये है भाषा माधुरी की बुक, आप देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखी हुई है चित्र के नाम की छोटी मात्रा लगाएं। ठीक है, पिक्चर देख सकते हो, पिक्चर देखकर आप अपनी बुक ओपन कर लो। ठीक है, तो आपके लिए इजीली समझ में आ जाएंगे, है ना बच्चों। और इसके मैं पेज नंबर बता दूं, यहाँ नीचे बॉटम में लिखे हैं फोर फोर फोर्टी फोर। ठीक है ना बच्चों, ये है आपके फोर फोर फोर्टी फोर। तो इसको ओपन कर लीजिए फोर फोर फोर्टी फोर। और इसमें क्वेश्चन क्या है, ये है बच्चों आपका होमवर्क। मैं एक बता दे रही हूं, बाकी बहुत इजी है। तो यहां पर बच्चों दिए गए हैं चित्र के नाम की छोटी मात्रा लगाएं। तो ये चित्र के नाम, तो पहले बताइए ये क्या है। यस बच्चों, ये है बैल। किसकी फोटो है ये? बैल की फोटो। तो बैल यानी कि ए की मात्रा है। ये किसकी फोटो है? मैना, है ना। और ये है थैला। किस चीज की पिक्चर है बच्चों? थैला यानी कि बैग की पिक्चर। ये क्या है बच्चों? पैसा की पिक्चर। और ये क्या है? सोल्जर, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं? सैनिक। ठीक। और ये क्या है बच्चों? टॉर्च। इसके अंदर में क्या लगती है बच्चों? बैटरी। क्या लगती है? बैटरी। तो सारे चित्रों में मात्राएं छूटी हैं। आप देख सकते हो बच्चों, यहाँ पर रेड कलर में है बल, बल लिखा है, बैल नहीं। ये क्या लिखा है? मना, म ना में आ का मात्रा मना। और ये क्या है? थला, थ ला में आ का मात्रा थला।
नेक्स्ट क्या है? प, सा में आ का मात्रा पसा। और ये क्या है? सनिक। स, ना में छोटी ई की मात्रा क, सनिक। और लास्ट वन क्या है? बटरी, बटरी। तो सब में कौन सी मात्रा छूट रही है? ए की मात्रा। तो सबसे पहले आप पेंसिल से यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये है ए और ये है ए, दोनों मिलके क्या हो गए? ए, यानी कि दो पौनी दो चोटी। ठीक है, तो ये आपके ए की मात्रा छूट रही है सब में। तो जो भी आपके रेड कलर से लिखा हुआ है बच्चों, यहाँ पर रेड ब है, यहाँ म है, यहाँ था है, ठीक है, नीचे में प है, यहाँ स है और यहाँ ट है। तो जो भी आपके रेड कलर में है, बस उसमें छोटी सी सुंदर सुंदर आपको क्या बनाना है? ए बनाना है, थोड़ी सी ऊपर बनाना है। ठीक है, इतनी भी ऊपर मत बना दीजिएगा, सीधे बैल को ही टच हो जाओ, बैल आपको गुस्से के मारे दौड़ाना शुरू कर दे। ठीक है, तो आपको क्या करना है बच्चों, बहुत ज्यादा छोटी नहीं, बहुत ज्यादा बड़ी नहीं, ठीक है, इस तरह से ए की मात्रा बनानी है ताकि आपको दिखाई दे। तो जैसे मैंने एक बनाया है, बाकी सब में आपको ऐसे ही बनाना है ए की मात्रा। समझ गए ना बच्चों? तो ये क्या है बच्चों, आपका होमवर्क। क्या है? होमवर्क। तो इसको होमवर्क मैं आपको दे दे रही हूं। आपका मतलब आज संडे है तो आज आपका छुट्टी है, तो आज ही के दिन का मैं होमवर्क दे रही हूं, ठीक है, ताकि आप क्या करो, संडे के दिन में अच्छी तरह से अपनी होमवर्क बना सको। ठीक, सैटरडे 18 को तो आप पढ़ चुके हो अच्छी तरह से, तो आज के दिन में होमवर्क देना ठीक नहीं रहेगा, इसलिए मैं होमवर्क संडे का दिन का 19 का होमवर्क आपको दे दे रही हूँ। ठीक है ना बच्चों? नेक्स्ट वन हम लोग देखते हैं बच्चों, शब्द रचना। ये क्या है बच्चों? शब्द रचना, यानी कि जोड़कर लिखना है। तो जोड़कर लिखो तो बहुत ही इजी है, आपने कई बार बनाया है। तो आपको हमेशा क्या करना है, लेफ्ट हैंड से फिंगर आउट करना है, राइट हैंड से क्या करना है, लिखनी है। तो फर्स्ट है आपका च, तो मैं एक लिख दे रही हूं च। प्लस आपको लिखनी नहीं है, मैंने कई बार बताया है, जितने भी प्लस है आपको लिखनी नहीं है, जितने भी इक्वल है आपको लिखनी नहीं है, बस अक्षर और मात्रा आपको लिखनी है। ठीक है, तो च हो गए, च में ए हो गए। ठीक, फिर क्या है बच्चों आपका न, तो ये क्या हो गया? चैन। क्या हो गया बच्चों? चैन। ठीक है, चेन नहीं है, चैन। तो ए बोलते हो तो इसी तरह आपको वर्ड भी वैसे ही आपको उच्चारण करनी है, चैन। है ना बच्चों, इजी। वैसे ही है ग, गा में ए, स, यहाँ क्या हो जाएगा? गैस। म, ए का मात्रा ला, क्या हो जाएगा? मैला।
त, ए का मात्रा, रा, क, तैराक। ठीक? मा, ए का मात्रा, दा में आ का मात्रा, ना, क्या हो जाएगा? मैदान। लास्ट वन क्या है बच्चों? ब, ए का मात्रा, ला, बैल, गा, ड़ी, अड़ा पे ई है ना बड़ी की मात्रा, बैलगाड़ी। तो यहाँ पे लिख सकते हो ना बच्चों? तो ये भी क्या है आपका? होमवर्क। तो जल्दी से जाइए बच्चों, आप यहाँ साइड में होमवर्क लगा दीजिए। ठीक है? तो ये भी आपका डेट रहेगा one nine nineteen nine twenty one. तो कल छुट्टी है, संडे है, तो आप इजीली अपना होमवर्क बना लीजिएगा। ठीक है ना बच्चों? सबके बुक में होमवर्क बनना चाहिए। तो ये आपको होमवर्क मिल गई है। अब एक बुक और है, कौन सी बुक है जल्दी बताइए। यस, आपकी सहज हिंदी रचना प्रवेश की बुक। तो मैं क्या करती हूँ, भाषा माधुरी की बुक को साइड कर देती हूँ और सहज हिंदी रचना प्रवेश की बुक ले आती हूँ। ठीक, तो ये है बच्चों आपका सहज हिंदी रचना प्रवेश की बुक। मैं आपको दिखा दूं, ये है बच्चों आपका सहज हिंदी रचना प्रवेश की बुक। ठीक, आप ये वाली बुक ओपन कीजिए, मैंने भी ओपन कर लिया है। ये पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है, दिख रहा है अच्छी तरह से? यस, तो यही पिक्चर वाली आप ओपन कीजिए। इसका पेज नंबर मैं आपको बता दूं बच्चों, इसका पेज नंबर लेफ्ट साइड के कॉर्नर में लिखा हुआ है बॉटम में टू टू ट्वेंटी टू। कितने पेज नंबर बच्चों? Two two twenty two. तो आप ओपन कर लीजिए। ओपन हो गए? ओके, वेरी गुड। अब क्या है यहाँ पर? कार्यपत्रक वन नाइन नाइनटीन। क्या है बच्चों? कार्यपत्रक वन नाइन नाइनटीन यानी कि वर्कशीट। ठीक है, ये है आपको ए की मात्रा, और ए की मात्रा कैसे दिखाई दे रही है? सिंबल ऑफ ए, इंग्लिश में ए आई को क्या बोलते हैं? ए। ठीक, तो इसमें है कुछ सी डब्ल्यू। ठीक, तो सी डब्ल्यू में लगा दे रही हूं one eight eighteen nine twenty one. तो ये है बच्चों आपका सी डब्ल्यू। ओके बच्चों, और होमवर्क के लिए मैं आपको बाद में दूंगी, इसमें पहले इसको मैं बता दूं। ये क्या है बच्चों? उपयुक्त शब्द चुनकर चित्रों के नीचे लिखो। अब ये तो आपने कई बार किया है, यहाँ पर बहुत सारे शब्द दिए गए हैं और बहुत सारे पिक्चर्स। तो पहले क्या करना है, सारे पिक्चर्स में आपको नंबर लिखनी है ताकि इजी हो जाए। नंबर वन, सेकेंड वाले में नंबर टू, बैग वाले में नंबर थ्री, टॉर्च वाले में नंबर फोर, स्कार्ट वाले में नंबर फाइव, बर्ड में नंबर सिक्स, इसमें नंबर सेवन और लास्ट वन नंबर एट। यानी कि how many pictures कितने हैं total? Total how many pictures? Yes बच्चों, total eight pictures is there. Okay, now What is the first picture of this? Let me guess. ये क्या कर रहा है? नहा रहा है। तो कहाँ पे नहा रहा है? नहाने के लिए अगर one place to another place जाना हो तो बच्चों कैसे जाएँगे पानी में? तैर कर या उड़ कर? यस बच्चों, आप ना तैर के जा सकते हो ना उड़ के जा सकते हो, आप तैर करके जा सकते हो। और जो पानी में तैरते हैं उसको क्या बोलते हैं बताइए? मैंने इंग्लिश में भी बताया था और हिंदी में भी बताया था, स्विमर। और स्विमर को इंग्लिश में क्या, हिंदी में क्या बोलते हैं? तैराक। तो त से होता है तैराक। तो जल्दी से ढूंढिए बच्चों, ये है त नहीं, ये है त नहीं, ये भी त नहीं, यहाँ पर है एक त, लेकिन तय नहीं है, ये त है सिर्फ, त तया है, ये नहीं है, ये है। तो इसको करनी है कट और इसमें लिखनी है नंबर वन। ठीक है ना बच्चों, नंबर वन क्या है आपका? तैराक। अब इसकी स्पेलिंग कहाँ लिखनी है आपको? यहाँ पर, ता में ए, रा में आ का मात्रा का, तैराक। ठीक है ना बच्चों। नेक्स्ट वन क्या है ये? ये क्या है? ये है ततया। मैंने बताया था ना ये क्या है, एक ततया इंसेक्ट है। तो ता तया, तो ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये रहा। तो इसको क्या करना है? कट, त तय या, मिल गए नंबर टू। इसको देखना अच्छी तरह से और लिखना है इस पिक्चर के नीचे। पहले लिखो त, फिर लिखो तय, फिर लिखो या। क्या हो गया? त तया। ठीक है ना बच्चों। थर्ड नंबर पिक्चर क्या है आपके? ये है बैग। बैग को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? थैला। हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? थैला। अब जल्दी से थैला देखो, ये है थैला नहीं, ये है गया, ये है थैला। तो इसको करो कट, नंबर थ्री लगाओ और इसको लिख देना है इस पिक्चर के नीचे में थैला। ठीक है ना बच्चों। अब क्या है आपके लास्ट वन, ये है टॉर्च। इंग्लिश में भी टॉर्च बोलते हैं, हिंदी में भी टॉर्च है, लेकिन टॉर्च के अंदर में क्या लगती है बच्चों? यस बच्चों, टॉर्च के हिंदी में अंदर में लगती है बैटरी, और हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? बैटरी। तो कैसे लिखते हैं? ब में ए, ट, रा में बड़ी ई, बैटरी। तो जल्दी से खोजिए कि बैटरी कहाँ है। ये है बैटरी, नहीं ये हो चुकी है, ये भी नहीं है, ये हो चुकी है, ये भी हो चुकी है, ये भी नहीं है, ये मिल गई मुझको बैटरी। फोर नंबर करना है कट, लगानी है नंबर फोर, और फोर नंबर के पिक्चर में ही लिख देनी है बैटरी। बा में ए, ट, रा में बड़ी ई की मात्रा, बैटरी। हो गया ना बच्चों। देखिए नेक्स्ट पिक्चर। अब ये है बच्चों आपके बुलक कार्ट, यानी कि क्या है बुलक कार्ट। ये हो गया आपके बैल और ये हो गया उनकी गाड़ी, यानी कि बुलक कार्ट। अब जल्दी से देखो बच्चों, फाइव नंबर के पिक्चर का नाम कहाँ लिखा हुआ है? बैलगाड़ी। तो ये है, नहीं ये हो चुकी है, ये नहीं है, ब नहीं है यहाँ पर, ये हो चुकी है, ये भी हो चुकी है, ये ब नहीं है, ये हो चुकी है, यहाँ पे मिल गया ब में एल बैल गाड़ी। तो क्या करना है बच्चों, जल्दी से इसमें कट करना है। इसके नंबर फाइव है और इसको कहाँ लिखनी है बच्चों? यहाँ पर।
बैल गा ड़ी बैलगाड़ी। हो गया ना बच्चों बैलगाड़ी? नेक्स्ट वन है सिक्स नंबर में क्या है बच्चों ये? मैना की पिक्चर। और मैना देखो कहाँ है, आपके नंबर सिक्स के पिक्चर ये नहीं हुई है, माँ भी नहीं है, ये हो चुकी है, ये रहा माँ में ए, ना में आ का मात्रा तो करो कट और लिख दो सिक्स। ये क्या हो गया बच्चों? मैना। हो गया ना बच्चों मैना? अब ये बताओ बच्चों, ये क्या है? लिखते तो हैं गाय, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है गैया। जैसे गैया बोलते हैं ना तो इसकी स्पेलिंग यहाँ पर दी हुई है बच्चों, नंबर सेवन में ग में ए या में आ का मात्रा तो इसको कर दो कट, गया। तो ये हो गया बच्चों सेवन, यहाँ पर ग में ए या में आ का मात्रा गया। ठीक है? लास्ट वन बच्चों एक ही है जिसके पिक्चर भी छूटे हुए हैं और नाम भी छूटा, बस आपको कुछ नहीं करना, उसका नाम जो बच गई है उसको लिख देनी है। तो जल्दी से देखिए कौन से नाम बचे हुए हैं, ये कट है, ये भी कट है, ये भी कट है, ये भी कट है, ये भी कट है, और इधर के दोनों कट है, बस ये बच गए हैं। तो सा में ए, ना में छोटी का सैनिक, तो ये सही भी बचे हैं। नंबर क्या है? एट। तो इसको कहाँ लिखनी है बच्चों? लास्ट वन के पिक्चर में। तो यहाँ पर हो जाएगा बच्चों सैनिक। तो हो गया बच्चों आपके क्लास वर्क आज के। अब क्या है बच्चों नेक्स्ट वन। अब यहाँ पे क्या दिया गया है? खानों में दिए गए वर्णों में ए की मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। अब ए की मात्रा कैसे दिखती है? एक चोटी की दो चोटी, बताइए जल्दी जल्दी। यस बच्चों, दो चोटी, ये है ए और एक और मिल जाएंगी तो क्या हो जाएगा ए। तो सब में मुझे ये दो वाली लगानी है चोटियां। ठीक है, कैसे करना है आपको पता ही है। यहाँ साइड में आपको बहुत सारे क्या है आपके वर्ण लिखे गए हैं बॉक्स में, है ना। इसी वर्ण को क्या करना है, फिल इन the blanks में बगल में लिखना है, लेकिन सिंपल नहीं लिखना, ए की मात्रा लगा करके लिखना है। ठीक है, तो आप पहला मैं बता दे रही हूं, बाकी आप कर लेना। ये सब में ए लगा दो, लग गया ना ए। अब क्या हो गया, माँ में ए को उतार दो यहाँ पर मैदा। मैदा क्या हो गया, एक फ्लोर हो गया ना व्हाइट कलर के, ठीक है, जिससे रोटियां बनती हैं, बहुत सारे डिशेस बनते हैं। ठीक है, अब ये क्या है, का में ए, सा में आ का मात्रा कैसा, तो इस क का ए का मात्रा के साथ आप इसको उतार दो, ऊपर से स्लीपिंग लाइन डाल दीजिए। तो ये क्या हो गया बच्चों, कैसा। कैसा मतलब हाउ. ठीक, ये क्या है, सा में ए रा सैर, तो सा में ए लिखो और र लिख दो सैर, यानी क्या करना है, वॉक करना है, जैसे इवनिंग वॉक, मॉर्निंग वॉक या फिर कहीं पर टूर जाइए आप।
ठीक, ये क्या है? वैसा, वा में ए, तो इस ब्लैंक में लिख दीजिए वा में ए, ऊपर में स्लीपिंग लाइन, तो वैसा। ठीक, अब क्या करना है बच्चों, लास्ट में जब आपका ए का मात्रा हो जाता है तो आपको कर देनी है इसको इरेज, ताकि आपकी बुक नीट एंड क्लीन लगे। ठीक है ना, ये हो गए इरेज, बन गया ना ऐसे। तो बच्चों बिल्कुल आपको ऐसे ही दोनों बॉक्सेस को भी आपको ऐसे ही फिल करना है। तो ये क्या है आपके होमवर्क है ना, बहुत इजी, बिना किसी के हेल्प के आप आराम से बना सकते हो। तो ये मैं दे रही हूं आपको 19 के ही होमवर्क, ठीक है ना बच्चों, ताकि आप आराम से इजीली कर सको। 18 के नहीं दे रही हूं, एक दिन के बाद का दे रही हूं, आप आराम से बना लेना, ठीक है ना बच्चों। तो I hope कि बच्चों आपको अच्छी तरह से क्या है ए की मात्रा समझ में आ गया है, आ गया ना बच्चों। तो बच्चों आज आपका क्या है, ए का मात्रा फिनिश हो जाता है, ठीक, ए का मात्रा आज आपका फिनिश हो गया। तो ठीक है बच्चों, इसको आप अच्छी तरह से समझ गए हो तो अच्छी तरह से अपने बुक में कंप्लीट कर लेना। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपकी अपनी नैन्सी मैम के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और हमेशा स्माइल कीजिए। Bye bye and take care.